Hello दोस्तों, मेरा नाम है चेतन और आप सभी का स्वागत है हमारे channel chetan Narrates पर। और आज हम Knowing The Unknown के एपिसोड नंबर 10 को नरेट करेंगे। और मैं बस इतना ही कहूँगा कि वीडियो को लाइक्स और कमेंट से भर दो। तो चलो अभी जल्दी से नरेशन को शुरू करते हैं। एपिसोड के शुरुआत में लीमिन के डेथ के बाद प्योवल गुस्से में कहता है कि मुझे नहीं पता है कि यह सब किसने प्लान किया था, पर मैं उन्हें इस दुनिया से मिटा कर ही रहूँगा। अब बस देखना कि मैं क्या क्या करता हूँ। उसके बाद सीन फोकस करता है फोर्थ स्वॉर्ड और जुयांग के ऊपर। फोर्थ स्वॉर्ड बताता है कि उन्होंने एक इनएस्केपेबल नेट को सेट कर दिया है, तो उनका सर्वाइव करना यहाँ पर इम्पॉसिबल है। ये सुनकर जुयांग कहता है कि अगर ऐसा हो गया तो ये एक वेस्ट होगा। ये सोचना कि उन्हें इतने अच्छे तरीके से बड़ा करने के बाद हमें उन्हें ऐसे फेंकना पड़ रहा है। जुयांग ये भी कहता है कि उसे पहले से ही पता था कि उसे इन बच्चों को एक पॉन्स की तरह यूज़ करके फेंकना पड़ेगा, पर उसने ये सोचा नहीं था कि उसे बिना यूज़ किए ही उसे फेंकना पड़ेगा। फोर्थ स्वॉर्ड फिर कहता है कि उसके हिसाब से ये जगह खतरे में है, क्योंकि रिक्वेस्टर ही अभी एविडेंस यानी बच्चों को ख़त्म कर रही है, और अगर उनका प्लान है एविडेंस को पूरी तरीके से ख़त्म करना, तो क्या वो प्लान नहीं कर रहे होंगे हमें ही मारने की, ताकि उनका ये सीक्रेट कभी भी किसी के सामने ना आए। जुयांग कहता है कि फोर्थ स्वॉर्ड जो कह रहा है वो एक सेंस बनाती है, पर वो कभी इस जगह को ढूंढ नहीं पाएंगे। अभी बस उन्हें यहाँ पर इंतज़ार करना चाहिए जब तक ये तूफान ख़त्म नहीं हो जाता। फोर्थ स्वॉर्ड पूछता है कि क्या उन्हें पता है कि आखिर ये रिक्वेस्ट किसने करी है, तो जुयांग कहता है कि अगर वो चाहे तो वो कभी भी पता लगा सकता है, पर उन्हें हमेशा ही एक लाइन के अंदर रहकर काम करना चाहिए। और ऐसे भी रिक्वेस्टर ने इसके बारे में उन्हें एक मैसेज भेजकर एक वार्निंग दी थी, तो उनके पास अभी कोई रीज़न नहीं है बिना किसी वजह के लाइन को क्रॉस करने की। तभी जुयांग के हाथ में जो लेटर थी उसमें से एक महक निकलने लगती है, और ये कोई ऐसी वैसी महक नहीं है, ये एक ट्रैकिंग इंसेंस है जिसके मदद से किसी को भी ट्रैक किया जा सकता है। और अब इस लेटर में ट्रैकिंग इंसेंस है मतलब कोई उन्हें यहाँ पर ट्रैक कर रहा है। तभी उसी हॉल में जुयांग के गार्ड्स आ पहुंचते हैं, जो कि दुश्मन को रोकने की कोशिश कर रहे थे, पर दुश्मन को संभालना उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा है और वह बस पीछे खिसकते जा रहे हैं। और उन सब में लिम भी थे जो कि सबको रिट्रीट करने को कहते हैं, क्योंकि जो यहाँ पर आया है वो उसके सामने कुछ भी नहीं कर सकते। तभी हम इंट्रूडर्स को देखते हैं जिनका कमांडर उन्हें ऑर्डर देता है कि सारे फील्डी असैसिन्स को यहाँ पर मार दो, किसी को भी यहाँ पर जिंदा मत छोड़ना। जुयांग कहता है फोर्थ स्वॉर्ड, लगता है कि तुम जो कह रहे थे वो सही था। फोर्थ स्वॉर्ड कहता है कि उन्हें जल्दी से यहाँ से निकलना चाहिए, पर जुयांग पूछता है कि कहाँ पर उनके ऊपर हमला किया गया है उसे मारने के लिए, तो वो जहाँ पर भी जाएगा वो उनके पीछे ही आएंगे, तो अभी उसके पास तो कहीं जाने का रास्ता नहीं बचा है। जुयांग फिर कहता है कि इस बार उन्होंने लाइन क्रॉस कर दी है, और इस बार मैं दिखाऊंगा कि लाइन क्रॉस करने के बाद क्या होता है। और वो अपना स्वॉर्ड निकाल कर बड़े तेजी से आगे बढ़ता है और बहुतों के सर को काट कर उड़ा देता है और कहता है कि अगर तुम मुझे काटने आओगे तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। और वो अपने फोर्स का ऑर्डर देता है कि सभी थोड़े और समय के लिए टिके रहो, हम लोग जीत सकते हैं जब तक हम लोग यहाँ पर हार नहीं मानते। तभी कोई आकर कहता है कि नहीं, तुम्हारे पास इसका कोई मौका नहीं होगा। और वो आते ही किसी स्पेल का यूज करके हमला करती है, जो देखकर जुयांग बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और उसके स्पेल को रोकने के लिए हमला करता है, पर वो हमले को रोक नहीं पाता और उसे भी बहुत सी चोटें आती है। जुयांग सोच रहा था कि इतनी पावर, आखिर तुम कौन हो। और हम देखते हैं कि यह एमी सेक्ट की लाइफ एंडिंग टॉक्सिक हार्ट जियोंगहुआ। जियोंगहुआ फिर कहती है कि आखिर एक पिद्दू से आसासन की हिम्मत कैसे हुई यह पूछने की कि आखिर मैं कौन हूँ। और जुयांग जियोंगहुआ को अपने सामने देखकर पहचान लेता है कि ये जियोंगहुआ है एमए सेक्ट की। और वो उसके आइडेंटिटी रिवील करने ही जा रहा थे, जियोंगहुआ उसे वार्न करती है अगर उसने आगे एक और शब्द भी कहा तो वो उसका जबान खींच लेगी। जुयांग सोचने लगता है कि यह सोचने की रिक्वेस्टर एमए सेक्ट होगी, उसने इसके बारे में सोचा ही नहीं था, पर अभी अगर वो ध्यान से सोचे तो उसे समझ में आने लगता है। और वो कहता है कि उसे पहले से पता होना चाहिए था कि सबके पीछे एमए सेक्ट होगी। और अभी उसे रिग्रेट होने लगता है कि उसने रिक्वेस्टर कौन है उसके बारे में पता नहीं लगाया, और वो भी ये सोच कर के वो लाइन क्रॉस कर देगा और उसकी एक गलत चॉइस की वजह से ये जगह एक डिजास्टर बन चुकी है। जुयांग फिर कहता है कि मैं हूँ जुयांग, अगर मुझे यहाँ पर मरना ही होगा तो मैं यहाँ पर अकेला नहीं मरूंगा। और वो अपना स्वॉर्ड निकालकर जियोंगहुआ की ओर बढ़ता है। जियोंगहुआ यह देखकर कहती है कि आखिर एक छोटे मोटे आसासन्स की इतनी हिम्मत कहाँ से आ रही है। और वो इतना कह ही रही थी कि जुयांग फुल फोर्स से जियोंगहुआ के ऊपर हमला कर देता है, जिसे जियोंगहुआ रोक तो देती है, पर उसने एक छोटे आसासन के ग्रुप के लीडर से इतने हाई लेवल के मार्शल आर्ट्स को एक्सपेक्ट नहीं किया था। और वह खुद को काफ़ी खुशकिस्मत मानती है कि वो जुयांग से दिन में लड़ाई कर रही है, क्योंकि अगर जुयांग उनके ऊपर रात के अंधेरे में हमला करता तो उनके लिए मुश्किलें हो सकती थी। और वो जुयांग और उसके ग्रुप को ऐसे छोड़ नहीं सकते, उन सभी को यहाँ पर मरना पड़ेगा। और वो फाइनली जुयांग के ऊपर हमला करती है, जिसे कि ऑब्वियसली जुयांग रोक नहीं पाता और दूर छिटक जाता है। और अब जुयांग समझ चुका था कि उसके डेथ निश्चित हो चुकी है और यह ब्लड शैडो ग्रुप का अंत है। जुयांग सोच रहा होता है कि वो यहाँ तक ब्लड शैडो ग्रुप को लाने में कामयाब रहा था, जिसके बदले उसने काउंटलेस लोगों की जान भी ली है। और जुयांग ने सोचा था कि वो एक दिन हंड्रेड रेथ यूनियन को भी हरा देगा, जिसे जियांगू के बड़े बड़े ग्रुप्स भी अवॉइड करते हैं। पर लगता है कि अब सब कुछ खत्म हो जाएगा। पर जुयांग फिर भी अपनी हार स्वीकार करना नहीं चाह रहा था और वो कहता है कि मैं ब्लड शैडो ग्रुप का कैप्टन हूँ और मैं आखिर तक सर्वाइव करूंगा। और वो जैसे हमला करने जाता है, उसके सामने हमने जिस पहले कमांडर को देखा था वह स्टॉर्म टाइप का अटैक करता है और जुयांग के पैर को काट देता है, जिससे कि जुयांग को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। पर वह इसे डिस्ट्रक्ट हो चुका था और जियोंगा उसके ऊपर हमला करके उसे सीरियसली इंजर्ड कर देती है और अपने लीडर को इस हाल में देखकर उसके लोगों की भी मोरल डाउन होने लगी थी।
तभी उस जगह पर एम ए सेक्ट के लीडर आ जाती हैं, जिन्हें देखते जियोंगा मास्टर कहकर ग्रीट करती है। लीडर पूछते हैं कि आखिर उन्हें यहाँ पर इतना ज़्यादा समय क्यों लग रहा है इन कुछ असैसिन्स को मारने के लिए। तो जियोंगवा बताती है कि उसने जितना सोचा था ये उसे थोड़े ज़्यादा बेहतर निकले, इसलिए उसे यहाँ पर थोड़ा टाइम लग गया। पर यहाँ पर जुयांग लीडर को देखकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो रहा था और वह कहता है कि आखिर तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो, एम ए सेक्ट ने हमें रिक्वेस्ट किया था और तुम ही लोगों ने हमारे साथ ये सब कर दिया, तुम लोग तो जानवर से भी गए गुजरे हो, आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमें धोखा देने की। लीडर को इस बात से गुस्सा आ जाता है और वो अपनी लाठी मारकर उसके सर पे उसे मार देती है और फिर वो कहती है कि आखिर कचरे का डर किस बारे में बात कर रहा था, चलो जल्दी से बाकियों को यहाँ पर निपटा दो। इस तरफ हम लीम को देखते हैं जिसके ऊपर पीछे से किसी ने हमला कर दिया था और वो अभी मरने के कागार पर आ चुके हैं। लीम सोच रहे होते हैं कि जब से abyss of nine calamities leader बनी है उन्होंने अपने फोर्स को बहुत ही जल्दी जल्दी बढ़ाना शुरू कर दिया है और वो अभी सच में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो चुके हैं। और फिर वो उससे उसका नाम पूछते हैं जिसने उसे मारा है और हम देखते हैं कि ये थी सियोल रेन। और सियोल रेन का नाम सुनकर लीम कहते हैं कि उन्होंने सुना था कि लीडर की एक डिसिपल है जिसके पास एंजल जैसी ब्यूटी और काफ़ी हाई लेवल की इंटेलिजेंस है। सियोल रेन कहती है कि ये कुछ र्यूमर्स है जो कि लोग बढ़ा चढ़ाकर बोलते हैं। लीम कह रहे होते हैं कि वो कई दशकों से एक असासिन है, पर वो फिर भी एम एक्स सेक्ट के एक डिसिपल के सामने टिक नहीं पाए और फिर उनकी भी डेथ हो जाती है। पर सियोलरेन को बात करता हुआ देखकर जियोंगुआ गुस्सा करती है और कहती है कि आखिर सियोलरेन एक असासिन के साथ बात क्यों कर रही है। तभी फोर्थ स्वॉर्ड को घसीटकर लीडर के सामने लाया जाता है और बताया जाता है कि यही रेस्पॉन्सिबल है जिसने न्यूली रेज असासिन्स को लेकर किंगचेंग माउंटेन गया था। लीडर पूछते हैं कि आखिर वो कितने असासिन्स को लेकर गया था, पर फोर्थ स्वॉर्ड उल्टा पूछता है कि आखिर वो क्यों जानना चाहती है। तो लीडर कहते हैं कि तुम्हें यह जानने की ज़रूरत नहीं है, बस जो पूछा गया है उसका जवाब दो। फोर्थ स्वॉर्ड कहता है कि उसे पता नहीं है और अगर उसे पता भी होता तो वो उसे कुछ भी नहीं बताता क्योंकि उन्होंने उनका यह हल किया है। लीडर गुस्से में कहते हैं कि क्या तुम्हें लगता है तुम जो चाहो वो यहाँ पर कर सकते हो, और वो फोर्थ स्वॉर्ड के सर पे हाथ रख के किसी पावर का यूज़ करती है, जैसे कि फोर्थ स्वॉर्ड को बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था। और वो कहता है कि उसके साथ 28 असासिन थे और फोर्थ स्वॉर्ड लीडर से उसे मार देने को भी कहता है क्योंकि वो इतना दर्द सह नहीं पा रहा और लीडर बिना कुछ सोचे उसे मार देती है। और जियोंगवा से पूछते हैं कि उन्होंने अभी तक कितने असासिन्स को मारा है, तो जियोंगवा बताती है कि 24। इसलिए लीडर ऑर्डर देती है कि बाकी चार को ढूंढकर उन्हें मार दो। लीडर फिर सियोलरान को कहती है कि अब से उसका रोल काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल होगा और वो जल्द ही किसी को किंगचेंग सेक्ट भेजेंगे डेड को सेट करने के लिए। पर वो तब तक सियोलरेन को अपने दिल और दिमाग को शादी के लिए तैयार करने को बोलती है और वो ये भी कहती है कि ये सब जो किया जा रहा है ये सब सेट के लिए किया जा रहा है। उसके बाद रात को हम प्योवोल को देखते हैं जो कि किंग चेंग सेट के ऊपर नजर रखे हुए था। प्योवोल नोटिस करता है कि यहाँ की सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा टाइट है इसलिए प्योवल साइड से घुसने की सोचता है, पर वह वहाँ पर भी जाकर देखता है कि यहाँ पर भी सिक्योरिटी बहुत ही ज़्यादा टाइट है। प्योवल सोच रहा होता है कि अगर वह मुझे एक नेचुरल एनिमी बनाना चाहते हैं तो मैं तैयार हूँ उनका नेचुरल एनिमी बनने के लिए। और ये एपिसोड यहीं पर ही ख़त्म हो जाती है।